भाई पूरे भारत के लिए स्पोर्ट्समैन की ओपन भर्ती आ गई है। आपको सुनकर बड़ा अच्छा लगेगा कि ये ओपन भर्ती और इस भर्ती में ना कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ता, डायरेक्ट आपको सेंटर में रिपोर्टिंग करनी होती है अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ। मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं, ढेर सारे बच्चों को पता होगा कि यार ये भर्ती निकली है। अब जिन बच्चों को नहीं पता है तो ये वीडियो उन भाइयों के लिए। अब ये भर्ती कहां पर होगी, कब आपको जाना होगा, क्या प्रोसेस रहेगा, सबसे पहले आपकी दौड़ होगी या इसमें भाई आपका ट्रायल होगा, पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि किन बच्चे इसमें भाग ले सकते हैं जिनके पास भले इंटरनेशनल या नेशनल, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट कौन सा लेवल का जो सर्टिफिकेट होता है वो बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, कौन कौन से खेल वाले करेंगे, तो ये वीडियो में आपको पता चल जाएगा। क्योंकि मेरे पास काफी बच्चों के मैसेज आ रहे हैं, पूछ रहे हैं कि भाई जो इस सेंटर में भर्ती हो रही स्पोर्ट्समैन की, उसमें हम ये मेरे पास सर्टिफिकेट है, क्या मैं इसमें जा सकता हूँ। तो बस विनती करूंगा कि आप इस वीडियो को ना उन दोस्तों तक टैग या शेयर कर देना जिन बच्चों पर स्पोर्ट्समैन का सर्टिफिकेट है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को पता चल जाएगा, क्योंकि ये भर्ती ना अगले महीने यानी कि सितंबर के महीने में होने वाली है। और ये नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, जाकर आप ज्वाइन हो जाना या सर्च कर लेना UHQ relation army के नाम से, ठीक है। तो भाई देखो ये जो सेंटर है ये मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ, डबल एडी सेंटर है, ठीक है। डबल एडी सेंटर गोपालपुर उड़ीसा में, जो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं डबल एडी सेंटर, ठीक है, ये आपका गोपालपुर उड़ीसा में इस सेंटर में भर्ती निकली। ये एक रिलेशन भर्ती है, ठीक है। रिलेशन भर्ती 13 सितंबर से शुरू हो जाएगी, ठीक है। और बात करूं तो भाई यहाँ पर 19 सितंबर तक चलेगी। अब रिलेशन भर्ती के साथ साथ आप सभी को पता होगा कि भाई स्पोर्ट्समैन की भर्ती निकाली जाती है, साथ में म्यूजिशियन की भी, पर हम आज की वीडियो में बात करें स्पोर्ट्समैन के बारे में। अब इसमें मैं आपको बताऊं तो स्पोर्ट्समैन वाले बच्चों को कब रिपोर्टिंग करनी है, कौन-कौन से युवाओं को करनी है, इस बात का ध्यान रखना। भले आप पेन कॉपी ले लो और लिख लेना। देखो आप सभी को ना यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट पॉइंट पे, ठीक है, 12 सितंबर की जो डेट है आपको रिपोर्टिंग करनी है। यहाँ पर आपको धुंधला दिखेगा, मुझे पता है क्योंकि चार्ट ये धुंधला है, बाकी टेलीग्राम पर आपको साफ नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन हो जाओ और वहां से ये नोटिफिकेशन ले लेना, फिर पढ़ लेना, ठीक है। 12 सितंबर को भाई आपको रिपोर्टिंग करनी है। अब किन युवाओं को करनी है या किन खेल वालों को करनी है, ये आप यहाँ पर देखो तो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर स्पोर्ट्समैन कैटेगरी इन, देखो बॉक्सिंग, रेसलिंग और हैंडबॉल और यहाँ पर फुटबॉल, यानी कि चार खेल हैं, चार खेल हैं जो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, बॉक्सिंग, रेसलिंग और हैंडबॉल और फुटबॉल। अब कुछ युवा ये पूछ रहे थे कि भैया इसमें एथलेटिक्स जो रनिंग वाले हैं वो भी भाग ले सकते हैं। देखो मैं आपसे कह दूं कि भाई आप चले जाओ, बाकी नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिखा हुआ है कि बॉक्सिंग, रेसलिंग और यहाँ पर हैंडबॉल और फुटबॉल, यानी कि चार खेल दिए हुए हैं, वो बच्चे भाग ले सकते हैं। बाकी एथलेटिक्स की किसी भी सेंटर में जो स्पोर्ट्समैन की भर्ती निकलती है उसमें होती है, बाकी नोटिफिकेशन में कहीं भी नहीं लिखा है। बाकी मैं आपसे यही कहूँगा कि भाई इसमें चार खेल वाले ही भाग ले सकते हैं। कौन कौन से? जिनके पास नेशनल और इंटरनेशनल, ठीक है, वो सर्टिफिकेट है भाई वो तो चले जाना। बाकी इसमें ये भी साफ क्लियर नहीं है कि भाई इसमें डिस्ट्रिक्ट वाला या स्टेट वाला भी आ सकता है, तो भाई वो भी चले जाना। नेशनल, इंटरनेशनल, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट वाले ये बच्चे इसमें भाग ले सकते हैं, जिन पे भाई यहाँ पर फिर से सुन लो, बॉक्सिंग, रेसलिंग और हैंडबॉल और फुटबॉल वाले जो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है वो बच्चा यहाँ पर भाग ले सकता है। और ये आप देख सकते हैं ऑल विदाउट रिलेशन, यानी कि ओपन कैटेगरी से मैं यहाँ पर एक आपको बताऊं तो ये एक जो स्पोर्ट्समैन की भर्ती निकली है, इसमें ओपन कैंडिडेट जिन पे स्पोर्ट्समैन का सर्टिफिकेट होता है। और इसमें आपको ये बता दूं तो भाई देखो सबसे पहले क्या होता है, ज़्यादातर मैं बात करूं तो भाई 80% जो सेंटरों में ना सबसे पहले ट्रायल होता है कि भाई जो जिस बच्चे पे स्पोर्ट्समैन का सर्टिफिकेट है तो उनका पहले ट्रायल होता है। जो बच्चा ट्रायल में पास हो जाता फिर उनकी वहाँ पर दौड़ होती है, एक डेट देते हैं कि भाई इस डेट को आपका फिजिकल होगा। अब कुछ सेंटरों में बीस बीस परसेंट सेंटर ऐसे हैं जिनमें भाई सबसे पहले फिजिकल करा लेते हैं, जैसे रिलेशन बच्चों वालों के साथ फिजिकल करा लेते हैं और जो बच्चा पास होता है फिर उनका ट्रायल होता है। तो ये प्रोसेस रहता है। पर इस केस में मैं बात करूं तो भाई सबसे पहले आपका इस डबल ए डी सेंटर में जो भर्ती होने वाली स्पोर्ट्समैन की, इसमें शायद हो सकता है कि आपका पहले फिजिकल हो फिर आपका ट्रायल हो, ये प्रोसेस रहेगा। बाकी इसमें रिलेशन वाले बच, सभी बच्चों को पता है कि भाई तेरह तारीख को हमें जाना, तेरह तारीख को जीडी की भर्ती होगी और टेक्निकल की भर्ती भाई इसमें सोलह से सत्रह सितंबर तक चलेगी और यहाँ पर ट्रेडमैन दसवीं पास से अठारह सितंबर तक चलेगी और यहाँ पर क्लर्क की जो भर्ती है वो उन्नीस तारीख को होगी सेल्फ सेंटर वालों की। तो भाई ये अपडेट था, आगे वीडियो को शेयर कर देना। जो ये एड्रेस है double AD centre Gopalpur Odisha में है, गूगल मैप पर सर्च कर लेना और जिन बच्चों के पास स्पोर्ट्समैन का सर्टिफिकेट है वो चले जाना और इस इस वीडियो को सॉरी आगे ज़्यादा शेयर कर देना जिन बच्चों पर स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है जो आपके जानकार भाई हैं, ठीक है। बाकी प्रोसेस मैंने बता दिया। कुछ बच्चे ये पूछेंगे कि भाई क्या डॉक्यूमेंट लेके जाएं, तो उस वीडियो के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, जो डॉक्यूमेंट आपको भर्ती के दौरान लेके जाने, तो आप उस वीडियो को चेकआउट कर लेना, आपको पता चल जाएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद।